मरजामा के फर्स्ट लुक पोस्टर की खास बाते क्या हैं और इस फिल्म में तारा सुतारिया का किरदार किस प्रकार का होगा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सवी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों अभिनीता रितेश देशमुक और सिधार्थ मलहोत्रा स्टारर फिल्म मरजामा को लेकर काफी समय से चरजा चल रही है लेकिन अब इस फिल्म से दोनों का फर्स्ट लुक पोस्टर और रिलीज डेट सामने आई है बैक टू बैक तीन पोस्टर रिलीज किये गए हैं जिसमें सिधार्थ और रितेश काफी जादा खतरनाक नज़रा रहे हैं आपको बता दें कि सिधार्थ मलोत्रा और रितेश देशमुक के साथ इस फिल्म में राकूल प्रीट सिंग और तारसुतारिय नज़राने वाली हैं इस फिल्म को निर्देशक मिलाप जावेरी निर्देशित करने वाले हैं और ये फिल्म 22 नेवेंबर 2019 को रिलीज की जाएगी इन पोस्टर की बात की जाए तो इन में एक लाइन लिखी है कि मैं मारूंगा मर जाएगा दोबारा जन्म लेने से डर जाएगा फिल्म के पोस्टर को देखकर एक बात तो तैह है कि फिल्म काफी धमाके दार एक्शन से भरपूर होने वाली हैं रुतेश देशमुक को इस अंदाज में आपने शायद ही कभी देखा होगा लेकिन ये पोस्टर भी काफी अलग है तो वहीं एक्टर सिधार्थ मलोतरा भी प्रावन के आगे खड़े नजर आ रहे हैं अंदाजा लगाना मुश्किल है कि वो हीरो है या फिर विलन फिल्म में एक्ट्रिस तारस उतारिया एक बार फिर से अपनी खूबसूरती का जल्वा बिखेरती नजर आएंगी तो वहीं राकुल प्रीट सिंग भी इस फिल्म का हिस्सा होंगी हाल ही में उन्होंने देदे प्यार दे जैसी हिट फिल्म भी दी है फिल्म को शांदार निर्देशक मिलाब जावरी निर्देशित करने वाले हैं उन्होंने पहले भी कहीं हिट फिल्म में दी है तो दोस्तों आपको ये फर्स लुक पोस्टर कैसा लगा हुआ हुआ है